प्यारे बच्चों, अभी हमने वार्तालाप पाठ का अध्ययन किया और इस पाठ के माध्यम से हम किस तरह से आपस में वार्तालाप किया जा सकता है संस्कृत में, इसके विषय में विभिन्न जानकारियों को प्राप्त किया। आइए अब इस पाठ के अंत में कुछ शब्दार्थ दिए हुए हैं, उन्हें देखते हैं। इसके आधार पर हम अपनी समझ को और विकसित कर सकते हैं या जो बातें नहीं समझ में आई होंगी उनको हम इन शब्दार्थ के माध्यम से समझ पाएंगे। तो आप देख रहे हैं भवान, भवान का तात्पर्य होता है आप। जैसे हम किसी संवाद करते हैं, बात करते हैं, तब वहाँ पर इसकी आवश्यकता पड़ती है। इसी तरह से स्वः, स्वः यह अव्यय पद है, इसका अर्थ होता है आने वाला कल। जैसे हम कहते हैं आज, कहते हैं आज के लिए संस्कृत में शब्द प्रयुक्त होता है अद्य, लेकिन अब जो आने वाला समय है उसके लिए कहना चाहेंगे तब क्या कहेंगे? स्वः। यथा अद्य रविवासरः अस्ति, आज रविवार है। स्वः कः वासरः भविष्यति, इसका मतलब क्या हुआ? स्वः मतलब आने वाला कल, कः वासरः कौन सा दिन, भविष्यति होगा। अद्य रविवासरः अस्ति अतएव श्वः कः वासरः भविष्यति। अद्य रविवासरः अस्ति अतएव श्वः सोमवासरः भविष्यति। ये तो हो गया आज और कल की बात, लेकिन हमको परसों कहना है तब क्या कहेंगे? परसों के लिए शब्द प्रयोग किया जाता है, उसमें पर लगा दिया जाता है। जैसे परस्वः, परस्वः का तात्पर्य होता है आने वाला परसों। हम सामान्य बातचीत में प्रयोग करते हैं आज, कल, परसों। तो आज के लिए संस्कृत में प्रयुक्त किया जाता है शब्द अद्य, और आने वाला जो कल है इसके लिए प्रयोग किया जाता है स्वः, और परसों के लिए, परसों के लिए प्रयुक्त किया जाता है परस्वः। इसका तात्पर्य होता है आने वाला परसों या आने वाला माने दो दिन का जो समय है वो। तो अद्य रविवासरः अस्ति, आज रविवार है। श्वः सोमवासरः भविष्यति, कल सोमवार होगा। परस्वः कः वासरः भविष्यति, परसों कौन सा दिन होगा? तो उत्तर क्या होगा? अद्य रविवासरः अस्ति, श्वः सोमवासरः भविष्यति, अतएव परस्वः मंगलवासरः भविष्यति। अब परसों के आगे वाला दिन को कहना है, उसके लिए क्या प्रयोग करेंगे? उसके लिए प्र का और योग करते हैं, प्रपरस्वः।
अर्थात अद्य रविवासरः अस्ति, आज रविवार है, श्वः सोमवासरः भविष्यति, कल सोमवार होगा, परश्वः मंगलवासरः भविष्यति, परसों मंगलवार होगा। प्रपरस्वः, ध्यान दीजिएगा, प्रपरस्वः बुधवासरः भविष्यति। अब कल, परसों और इसके बाद वाला जो समय है जिसको सरसों कहा जाता है कभी, उसके लिए क्या कहेंगे? प्रपरस्वः। तो जिस तरह से हम आगे वाले समय के लिए कहते हैं, उसी तरह से जो बीता हुआ समय है वहां भी हम कल का प्रयोग करते हैं। जैसे कल मैं बाजार गया था, इस तरह के वाक्यों का प्रयोग करते हैं। तब क्या कहेंगे उसके लिए? तो अद्य रविवासरः अस्ति अतएव ह्यः, यह मतलब यह का अर्थ होता है बीता हुआ कल, ये बीता हुआ दिन। तो अद्य रविवासरः अस्ति, ह्यः शनिवासरः आसीत्, भूतकाल। तो इसलिए क्या कहेंगे? यह का प्रयोग करेंगे। और इसी तरह से परसों, बीता हुआ परसों, उसके लिए क्या कहेंगे? तो अद्य रविवासरः अस्ति, ह्यः शनिवासरः आसीत्, परह्यः परसों शुक्रवासरः आसीत्। और उसके पहले का भी समय, तो उसके लिए क्या कहेंगे? क्या देखिए, अद्य, फिर हमने कहा कि स्वः, फिर परस्वः, फिर प्रपरस्वः। इसी तरह से जब पीछे जाएंगे तब भी वहां कहेंगे। तो अद्य आज, ह्यः बीता हुआ कल, परह्यः उसके पहले का बीता हुआ, उसके और पहले का बीता हुआ जो समय है उसके लिए क्या कहेंगे? वहां भी प्र लगाएंगे। प्र पर यह। तो अद्य रविवासरः अस्ति, अद्य रविवासरः अस्ति, ह्यः शनिवासरः आसीत्, परह्यः शुक्रवासरः आसीत्, प्रपरह्यः गुरुवासरः आसीत्। तो इस तरह से पूरे सप्ताह के सात दिनों को हम इन अव्यय पदों के माध्यम से अभिव्यक्त कर सकते हैं या कहें कि बता सकते हैं। तो आपने देखा स्वः आने वाला कल, परस्वः आने वाला परसों। अगला शब्द देखते हैं विस्मृतः। विस्मृतः का तात्पर्य होता है भूल गया।
सम्यक, सम्यक यह अव्यय पद है और इसका अर्थ होता है भली भांति या अच्छी तरह से। कुतः, यह प्रश्नवाचक अव्यय पद है और इसका अर्थ होता है कुतः मतलब ये पंचमी विभक्ति के अर्थ में प्रयुक्त किया जाने वाला अव्यय पद है। इसका तात्पर्य होता है कहां से, स्थान सूचक। आम, ये भी क्या है? यह अव्यय पद है और यह स्वीकार के अर्थ में अर्थात हाँ यदि हमको कहना है उस अर्थ में आम इस अव्यय पद का प्रयोग किया जाता है। तो आम का तात्पर्य होता है हाँ। किमर्थम, यह भी अव्यय पद है, यह चतुर्थी विभक्ति के अर्थ में प्रयुक्त किया जाता है। चतुर्थी विभक्ति संप्रदान के लिए अर्थ में यह प्रयुक्त किया जाता है। तो किमर्थम किस लिए। आगे देखते हैं क्रीडनम। क्रीड़ा मतलब होता है खेलना, यह धातु है, क्रीड धातु होता है। तो क्रीडनम इससे खेलना या खिलौना। तरही, तरही का तात्पर्य होता है तो ये निपात का शब्द है। निपात उन शब्दों को कहते हैं जिन शब्दों के प्रयोग से वाक्य विशेष में विशेष बल का प्रयोग होता है। तो तरही ऐसे ही निपातवाचक अव्यय पद हैं। इसका तात्पर्य होता है तो। भ्रमणार्थम, देखिए अर्थम यह जो पद है ये भी अव्यय सूचक पद है और इसका योग किसी शब्द में किया जाता है तो वह शब्द जो है चतुर्थी विभक्ति का अर्थ देने लगता है। यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है भ्रमण, भ्रमणार्थम, भ्रमण धन अर्थम इति भ्रमणार्थम। भ्रमण का मतलब होता है भ्रमण करना या घूमना। तो भ्रमणार्थम का क्या अर्थ होगा? अर्थम चतुर्थी विभक्ति के लिए प्रयुक्त किया जाता है। चतुर्थी विभक्ति अर्थात संप्रदान के लिए अर्थ में। तो भ्रमणार्थम भ्रमण करने के लिए या घूमने के लिए। बाढ़म, बाढ़म का क्या अर्थ होगा? बाढ़म मतलब होता है अच्छा, ठीक है, इस यह अर्थ बताता है बाढ़म। आरोपितवंतः, इसका तात्पर्य होता है आरोप, रोपण किए। आ उपसर्ग है, रोप धातु तो प्रत्यय बहुवचन का रूप है, यह भूतकाल के अर्थ को बताता है। आरोपितवंतः रोपण किए। रोपयाम, रोपयाम कहते हैं, रोप मूल धातु है, ये लोट लकार का रूप है और उत्तम पुरुष का रूप है। इसका तात्पर्य होता है रोपण करें, हम सब रोपण करें, यह तात्पर्य हुआ। रोपयाम कैसे बनता है ये? रोपयानि रोपयाव रोपयाम, ये लोट लकार उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप है। तात्पर्य होता है इसका रोपण करें, हम सब रोपण करें।
यानेन, यान का मतलब होता है वाहन, और यहाँ आप देखें यानेन शब्द में, यान शब्द में तृतीय विभक्ति एक वचन का प्रयोग किया गया है और इस तरह से इसका तात्पर्य होता है, देखिए तृतीय विभक्ति मतलब करण, करण अर्थात साधन। तो यहाँ पर यान जो कहा जा रहा है इसका भी तात्पर्य किससे है? वाहन से या साधन से। यदि हमको किसी एक स्थान से दूसरे स्थान जाना हो तब हम किसी वाहन का प्रयोग करते हैं ना, बिल्कुल सही। तो ऐसे ही यहाँ पर शब्द जो आया है यानेन, तो यान मूल शब्द है, यान का तात्पर्य होता है वाहन और ये साधन के अर्थ में होता है। तो एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए हमें वाहन की आवश्यकता होती है। तो यानेन यान से, यान के माध्यम से या यान द्वारा, यह अर्थ बताता है। अधुना, अधुना का तात्पर्य होता है अभी, अब या इस समय। इन अर्थों को यह शब्द बताता है अधुना। और इसी अर्थ में एक और शब्द प्रयुक्त किया जाता है, वो है इदानीम। इदानीम का भी तात्पर्य होता है अब या इस समय। तो इस तरह से पाठ में जो कठिन शब्द आए हैं उनको पाठ के अंत में इन सारे शब्दों को दिया गया है, उसके शब्दार्थ भी दिए गए हैं। आप इसको भली भांति समझ सकते हैं, देख सकते हैं और इसके आधार पर फिर हमने वार्तालाप पाठ में जो वार्तालाप के अंश देखे हैं, इस तरह से निश्चित रूप से आप भी वार्तालाप करने में समर्थ हो सकते हैं। प्यारे बच्चों, जैसे हम किसी पाठ को पढ़ते हैं या किसी कहानी को सुनते हैं तो उसके आधार पर हमें आ, हमारी समझ कितनी और क्या विकसित हुई है, इसके लिए एक परीक्षण किया जाता है और परीक्षण के लिए अभ्यास होता है। तो वैसा ही इस पाठ में अभ्यास दिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। तो पहला अभ्यास है संस्कृत भाषया उत्तरत। आपको यहां पर ध्यान देना होगा कि विभिन्न परीक्षाओं में आजकल संस्कृत में प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रश्नों का माध्यम भी संस्कृत ही होता है, अर्थात प्रश्नों के जो निर्देश होते हैं वे भी संस्कृत में ही होते हैं। तो इन निर्देशों को आपको भली भांति समझना है। जब आप निर्देश को भली भांति समझ पाएंगे तब निश्चित रूप से आप सही उत्तर देने में समर्थ होंगे। तो यहाँ पहला अभ्यास का जो निर्देश है वह है संस्कृत भाषया उत्तरत, संस्कृत भाषा के माध्यम से उत्तर दो। देखते हैं प्रश्न। प्रश्न क, विभवः कम प्रपातम द्रष्टुम इच्छति। ध्यान दीजिएगा, अभी यहाँ जितने अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं ये सभी हम अभी जो पाठ पढ़े हैं उस पाठ के आधार पर प्रश्न दिए गए हैं, इसलिए प्रश्नों के उत्तर जो होंगे वो भी पाठ पर आधारित होंगे। वैसे तो यहाँ जो प्रश्न किया जा रहा है विभवः कम प्रपातम द्रष्टुम इच्छति, विभव कम प्रपातुम, कौन से प्रपात को देखने की इच्छा करता है? तो कौन से प्रपात को? आपके आसपास जो प्रपात है उसकी बात नहीं की जा रही है। यह पाठ में और विभव की चर्चा की गई है, विभव के द्वारा जिस प्रपात को देखने की चर्चा की गई है उसकी बात की जा रही है। तो यहाँ विभवः कम प्रपातुम द्रष्टुम इच्छति। तो आपने देखा पहला संवाद जो देखा उसमें यह बात आई थी। तो विभवः तीर्थगढ़ प्रपातम द्रष्टुम इच्छति, यह उत्तर होगा। यह ध्यान रखना है आपको कि जिस भाषा में प्रश्न पूछा जाता है, प्रश्न का जैसा स्वरूप है वैसा उत्तर का स्वरूप होना चाहिए। जैसे यहाँ पर कम करके यह प्रश्न आया है तो उत्तर भी उसी विभक्ति को लगा करके आपको देना होगा। तो विभवः कम प्रपात, कम के स्थान पर आपको केवल कुछ नहीं करना है, बाकी जो चीजें हैं, बाकी जो शब्द हैं या बाकी पद जो हैं उनको यथावत रखना है और केवल कम यह जो शब्द आया है इसके स्थान पर आपको तीर्थगढ़ और इसमें अनुस्वार लगा दीजिए, तीर्थगढ़म, और इस तरह से आप देखेंगे आपका उत्तर बन गया। तो प्रश्न है विभवः कम प्रपातुम द्रष्टुम इच्छति, तो आपका उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, हाँ, तो विभवः तीर्थगढ़म प्रपातम द्रष्टुम इच्छति, बस इतना ही करना है, फिर हो गया आपका उत्तर। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। रणधीराय किम रोचते। अब यहां पर देखिए संवाद किनके किनके बीच हुआ था? संवाद हुआ था वहां रणवीर और रणधीर के बीच में। प्रश्न आया है रणधीराय किम रोचते, रणधीर को क्या अच्छा लगता है? तो यहां उसका उत्तर क्या होगा? देखिए रणधीर कहां जा रहा था? वो भ्रमण के लिए जा रहा था। कहां? उद्यान में। किस समय? प्रातः काल। तो आपको चाहे तो आप पूरा उत्तर लिख सकते हैं या जितना पूछा जा रहा है केवल इतना उत्तर दे सकते हैं, तब भी वो पर्याप्त उत्तर होगा, सही उत्तर होगा और सटीक उत्तर होगा। तो रणधीराय किम रोचते, तो रणधीराय भ्रमणम रोचते। किम के स्थान पर केवल बाकी शब्दों को रहने दीजिए, रणधीराय किम के स्थान पर लिख दीजिए भ्रमणम रोचते। रणधीर को भ्रमण करना अर्थात घूमना अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसमें इन चीजों को जोड़ सकते हैं। क्या? रणधीराय उद्याने प्रातः काले भ्रमणम रोचते। रणधीर को उद्यान में प्रातः काल भ्रमण करना अच्छा लगता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है अस्माकं कर्तव्यम किम।
अस्माकम मतलब हम, हमारा, कर्तव्यम, कर्तव्य किम, क्या है, हमारा कर्तव्य क्या है। ध्यान दीजिएगा, हमको ये जो प्रश्न आए हैं ये पाठ के प्रश्न हैं, इसलिए उत्तर भी हमको पाठ के आधार पर देना है। तो जिस समय हमने यह पाठ पढ़ा वार्तालापः, उसमें आपने देखा पर्यावरण से रक्षणम, ये इसके संदर्भ में जब बात कर रहे थे पूजा और प्रिया, उस समय यह बात आई थी कि हमारा कर्तव्य क्या है, इस विषय में वो दोनों बात कर रहे थे, तो इसका उत्तर भी हमें वहीं से लेना होगा। तो प्रश्न है अस्माकं कर्तव्यम किम, तो इसका उत्तर होगा अस्मा, देखिए ध्यान दीजिएगा, जिस तरह का प्रश्न पूछा जाता है वैसा आपको उत्तर देना है। प्रश्न पूछा गया है अस्माकं कर्तव्यम किम, आप पहले तो उत्तर देते हुए प्रश्न की भाषा का ही उपयोग कीजिए, यथासंभव उत्तर में प्रश्न के अंशों को लीजिए और फिर उत्तर का जो अंश है जहां उसको जोड़ा जा सकता है वहां उसको जोड़ दीजिए। इस तरह से आपका उत्तर हो जाएगा। तो यहां हम देखते हैं अस्माकं कर्तव्यम, ये प्रश्न में लिखा हुआ है, ये उत्तर में भी आएगा। तो अस्माकं कर्तव्यम अस्ति, यहां तक कर हो गया। अब फिर अब उत्तर जो है उस अंश को जोड़ देते हैं। वयमपि पादपान रोपयाम, अस्माकं कर्तव्यम अस्ति वयमपि पादपान रोपयाम, हमारा यह कर्तव्य है कि हम भी पौधों को रोपें, अर्थात पौधों का रोपण हम भी करें। इति अस्माकं कर्तव्यम, यह हमारा कर्तव्य है। ध्यान दीजिएगा, परीक्षा में संस्कृत में उत्तर लिखने के लिए पूछा जाता है, कभी हिंदी में उत्तर लिखने के लिए पूछा जाता है। तो इसलिए जो निर्देश दिए गए हैं इनको आपको भली भांति समझना है। प्रश्न क्या पूछा गया है ये आपको देखना है, और जो प्रश्न पूछा गया है उसका संस्कृत में उत्तर क्या होगा ये आपको समझना है। और साथ ही यदि प्रश्न संस्कृत में पूछा गया है और उत्तर हिंदी में लिखने के लिए कहा जाता है तब उसका हिंदी में अर्थ क्या होगा, उत्तर हिंदी में क्या होगा, यह भी आपको समझना है। तो प्रश्न हमारा था अस्माकं कर्तव्यम किम, तो हमारा कर्तव्य क्या है, यह हिंदी अर्थ हुआ। उत्तर संस्कृत में अस्माकं कर्तव्यम अस्ति वयमपि पादपान रोपयाम, हम भी पौधों को, हमारा कर्तव्य है कि हम भी पौधों को रोपें, यह हिंदी में उसका उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कोरबा नगरम किमर्थम प्रसिद्धम, यह प्रश्न कहां से आया? यह प्रश्न जो है पराग और भूपेश के द्वारा जब नगर भ्रमण किया जा रहा था उस समय यह प्रसंग आया है। तो वहां भूपेश जो है पराग से कहता है, क्या कहता है, कौन से नगर भ्रमण करने की बात कर रहे थे? उस समय बात कर रहे थे कोरबा नगर भ्रमण की। तब पराग उनसे पूछता है कि कोरबा नगर किस लिए प्रसिद्ध है? तो यही प्रश्न है, कोरबा नगरम किमर्थम प्रसिद्धम। किमर्थम का मतलब होता है किस लिए। तो कोरबा नगरम, अब अर्थम, जैसे अर्थम का योग होता है वो चतुर्थी विभक्ति के लिए होता है, तो यहां पर किम के साथ में इसका प्रयोग हुआ है, तो किस लिए, तो इसका उत्तर आपको देना है। तो कोरबा नगरम राष्ट्रीय ताप विद्युत केंद्रार्थम प्रसिद्धम। जैसा प्रश्न की भाषा है उसी भाषा में आपको उत्तर लिखना है, उसके अनुरूप भाषा में प्रश्न का उत्तर लिखना है। तो कोरबा नगरम राष्ट्रीय ताप विद्युत केंद्रार्थम प्रसिद्धम, कोरबा नगर राष्ट्रीय ताप विद्युत केंद्र के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत्यै किम अतीव रोचते। भारत्यै, भारती मूल शब्द है, चतुर्थी भक्ति का यहाँ प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है भारती के लिए। लेकिन यहां पर तात्पर्य क्या है उसका, भारती को क्या अच्छा लगता है। रुच धातु का प्रयोग हुआ है रोचते, इसलिए यहां पर चतुर्थी भक्ति का प्रयोग हुआ है। तो भारत्यै किम अतीव रोचते, भारती को क्या अच्छा लगता है। यह प्रश्न कहां से आया? जिस समय भारती और मणिका दो सखियों के मध्य संस्कृत व्याकरण के विषय में चर्चा की जा रही थी, वहां का यह प्रसंग है। तो इसका उत्तर भी कहां से होगा? वहीं से इसका उत्तर होगा। तो उत्तर होगा भारत्यै व्याकरणम अतीव रोचते। किम अतीव रोचते? तो किम, देखिए शेष शब्द को आपको वही रखना है, केवल किम जो पूछा जा रहा है क्या, तो क्या के जगह में आपको उत्तर रख देना है। तो किम की जगह आप रख दीजिए व्याकरणम। तो भारत्यै व्याकरणम अतीव रोचते, भारती को व्याकरण अच्छा लगता है। आपको भी अच्छा लगता है ना? हाँ बिल्कुल, व्याकरण जो है भाषा की जान होती है। व्याकरण में यदि आपकी पकड़ है तो निश्चित रूप से आप अच्छी भाषा का प्रयोग कर सकते हैं, करने में समर्थ हो सकते हैं। तो भारत्यै व्याकरणम अतीव रोचते, भारती को व्याकरण अच्छा लगता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब दूसरे अभ्यास की ओर आते हैं। अभ्यास का दूसरा प्रश्न है, अधोलिखितानां शब्दानां मूल शब्द विभक्ति वचन लिंगानि लिखत।
संस्कृत में दो चीजें होती हैं, एक होता है शब्द और दूसरा होता है धातु। शब्द होते हैं उनके शब्द के रूप बनते हैं जो प्रथमा से लेकर संबोधन तक के, इसके अलग-अलग विभक्तियां होती हैं। और इसी तरह से धातुएं होती हैं तो धातुओं के भी रूप होते हैं, लेकिन इनके रूप जो हैं लकारों में चलते हैं, अलग-अलग लकार होते हैं। उसमें प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, ये उसके रूप होते हैं। उसमें एक वचन, द्विवचन और बहुवचन की व्यवस्था होती है, तो उसके अनुरूप रूप बनते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है किसकी? शब्दों की। शब्दा नाम, शब्दों के क्या क्या पहचानना है? देखिए, प्रश्न जो कहा जा रहा है उसकी भाषा को आपको पहले समझना है। अधोलिखिता नाम, नीचे लिखे हुए शब्दानाम, शब्दों के मूल शब्द विभक्ति वचन लिंगानी। यहां पर बहुवचन बता दिया, लिंगानी कह दिया गया। तो लिंगानी के साथ में क्या क्या जुड़ा है? मूल शब्द, अर्थात जो शब्द दिए गए हैं इनका मूल शब्द आपको बताना है। इन शब्दों के में विभक्ति कौन सी लगी है ये बताना है। इनमें वचन कौन सा प्रयोग हुआ है ये बताना है, और साथ ही इन शब्दों का लिंग क्या है ये आपको बताना है। तो शब्द का जो रूप है इसके मूल शब्द को आपको पहचानना है। उसके पहचानने के बाद फिर क्या करेंगे, उसमें विभक्ति कौन सी प्रयुक्त हुई है, प्रथमा है, द्वितीय है, तृतीया है, चतुर्थी है, पंचमी है, षष्ठी है, सप्तमी है या संबोधन है, इनको आपको पहचानना है। उसके पश्चात क्या करना है, फिर इनके वचन पहचानना है। तो संस्कृत में तीन वचन होते हैं, आप जानते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। त्रिवचन नहीं, बहुवचन। तो एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, यह व्यवस्था है। और इसी तरह से लिंगों की बात करें तो लिंग तीन होते हैं, कौन-कौन से? बिल्कुल सही, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, ये तीन लिंग होते हैं। तो जितने भी शब्द हैं उनका वर्गीकरण इस तरह से किया गया है। तो इसके आधार पर हमको जो नीचे शब्द दिए गए हैं उन शब्दों के मूल शब्द, विभक्ति, वचन और लिंग को यहाँ पहचानना है। पहचान करके क्या करना है, लिखत, लिखो ये कहा गया है, अर्थात इनको हमें लिखना है, अर्थात लिख करके बताना है कि क्या ये, इसके मूल शब्द क्या है, विभक्ति क्या है, वचन क्या है और लिंग क्या है इन्हें। तो आइए कौन-कौन से शब्द हैं देखते हैं। शब्द दिया गया है भवतः। भवतः यह जो शब्द दिया गया है इसका मूल शब्द क्या है? मूल शब्द है भवत। मूल शब्द है भवत। और लिंग क्या है? लिंग है, यहां पर यह जो प्रयुक्त हुआ है, ध्यान दीजिएगा, यहां जो प्रयुक्त हुआ है भवतः, इसका लिंग है पुल्लिंग।
वैसे भवत का स्त्रीलिंग में भी रूप चलता है, लेकिन यहाँ जो रूप दिया गया कौन सा है? ये पुल्लिंग है। पुल्लिंग में कहाँ प्रयुक्त होता है? पुल्लिंग में कौन सी विभक्ति में प्रयुक्त होता है? विभक्ति में आते हैं तो वहाँ हम देखते हैं यह पंचमी और षष्ठी विभक्ति में प्रयोग होता है। फिर इसके पश्चात हम देखते हैं तो इसका वचन क्या है, कौन से वचन में प्रयुक्त होता है? यह एक वचन में प्रयुक्त होता है। पंचमी में इसका रूप क्या होता है? पंचमी में इसका रूप बनता है भवत शब्द का भवतः भवद्भ्याम भवद्भ्यः। भवतः भवद्भ्याम भवद्भ्यः, ये पंचमी में रूप बनता है। षष्ठी में रूप क्या बनता है? षष्ठी विभक्ति में इसका रूप होता है भवतः भवतोह भवताम। तो यहाँ हम देखते हैं पंचमी और षष्ठी दोनों में इसका प्रयोग होता है और दोनों में एक वचन में प्रयुक्त होता है। संस्कृत में यह व्यवस्था है कि कोई शब्द या शब्द रूप जो है किसी एक ही विभक्ति में या एक ही वचन में आवश्यक नहीं होता है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अलग-अलग लिंगों में प्रयुक्त होते हैं, अलग-अलग विभक्तियों में प्रयुक्त होते हैं और अलग-अलग वचनों में भी प्रयोग होते हैं। तो यहाँ पर यह जो शब्द आया है भवत, इसका पंचमी और षष्ठी का जो रूप है वह है भवतः। चलिए आगे देखते हैं। बस्तरे, बस्तरे का मूल शब्द क्या है? बस्तर किससे बना? बस्तरे जो शब्द आया है यह शब्द रूप है, यह किसका शब्द, मूल शब्द क्या है इसका? इसका मूल शब्द है बस्तर। लिंग क्या है? देखिए जितने नगरवाचक हैं ये सभी शब्द प्रायः नपुंसक लिंग होते हैं, तो इसलिए बस्तर भी क्या है, ये नपुंसक लिंग वाचक शब्द है। तो लिंग नपुंसक लिंग। विभक्ति, जैसे अब बस्तर कहेंगे तो बस्तर की कारक रचना आपको देखना होगा। कारक रचना मतलब शब्द रूप देखेंगे तो वहाँ आप पाएँगे प्रथमा और द्वितीया, बस्त्रम बस्त्रे बस्त्राणि, बस्त्रम बस्त्रे बस्त्राणि, इस तरह से इसके रूप बनेंगे। तो प्रथमा और द्वितीय विभक्ति दोनों में इसका रूप आ रहा है, तो प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में इसका प्रयोग होता है। और कहाँ प्रयोग होता है? ये प्रयोग तो होता है वस्त्रम बस्तरे, द्विवचन में आ रहा है। तो प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति दोनों में इसका प्रयोग द्विवचन में होता है। इसी तरह से सप्तमी विभक्ति में जाते हैं तब वहाँ भी हम देखते हैं फिर से वह रूप आ जाता है, बस्तरे बस्तरयोः बस्तरेषु। तो सप्तमी विभक्ति में एक वचन में प्रयुक्त होता है। देखिए शब्द एक ही है, उसके रूप जो है प्रथमा और द्वितीय विभक्ति में प्रयुक्त होता है द्विवचन में, लेकिन सप्तमी विभक्ति में एक वचन में भी इसका रूप प्रयुक्त हो रहा है। तो आप यदि सबको बता सकते हैं अच्छी बात है, किसी एक को बताएँगे तो भी ठीक है, क्योंकि इसका प्रयोग जो है तीन स्थानों पर हो रहा है, प्रथमा, द्वितीय और सप्तमी में। प्रथमा और द्वितीय में द्विवचन में प्रयोग हो रहा है और सप्तमी विभक्ति में एक वचन में इसका प्रयोग हो रहा है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है कक्षायाम। मूल शब्द क्या है? कक्षायाम का मूल शब्द है कक्षा। और जितने भी आकारांत वाले शब्द होते हैं ये प्रायः इनकी पहचान है। जितने आकारांत वाले शब्द होते हैं ये प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं, स्त्रीलिंग वाचक होते हैं। तो कक्षा कहते हैं, यहाँ आकार आ लगा हुआ है, कक्ष धन आई थी कक्षा, तो यह स्त्रीलिंग सूचक शब्द है। अच्छा, इसका प्रयोग कहाँ होगा? कक्षायाम, जैसे लतायाम, रमायाम, सीतायाम, गीतायाम, ये इस तरह के जितने शब्द होते हैं, जितने आकारांत रूप हैं, आकारांत शब्द रूप आप जानते हैं, इसमें सप्तमी विभक्ति देखेंगे तो वहां पर इस तरह का प्रयोग आता है। तो यहां जो शब्द आया है कक्षायाम, यह भी सप्तमी विभक्ति में प्रयुक्त होता है। सप्तमी विभक्ति में प्रथमा एक वचन में ही इसका प्रयोग होता है। तो कक्षायाम का मूल शब्द है कक्षा, लिंग, स्त्रीलिंग और विभक्ति सप्तमी विभक्ति, वचन एक वचन। तो इस तरह से कक्षायाम यह शब्द जो है इसको हम इस तरह से बता सकते हैं, इसके मूल शब्द को, विभक्ति को, वचन को और लिंग को। चलिए आगे देखते हैं। अगला शब्द है सर्वे। सर्वे का मूल शब्द है सर्व। सर्व मतलब सभी। अब इसका मूल शब्द तो हो गया सर्व, इसका लिंग कौन सा होगा? तो ध्यान दीजिएगा, ये जो है तीनों लिंगों में प्रयुक्त होता है। पुल्लिंग में भी इसका रूप बनता है, स्त्रीलिंग में रूप बनता है और नपुंसक लिंग में इसका रूप बनता है। तो सबसे पहले हम पुल्लिंग की चर्चा करते हैं। पुल्लिंग में इसका रूप कहाँ बनता है, कौन से विभक्ति में बनेगा और कौन से वचन में बनेगा। तो सर्वे, सर्व, सर्वे का मूल शब्द है सर्व, लिंग, पुल्लिंग, प्रथम विभक्ति में प्रयुक्त होता है और यह बहुवचन में प्रयुक्त होता है। पुल्लिंग में इसका रूप क्या बनता है? पुल्लिंग में इसका रूप बनता है सर्वः सर्वौ सर्वे। तो प्रथम विभक्ति बहुवचन पुल्लिंग में। तो इस तरह से हम पुल्लिंग की बात करते हैं तब ये होगा। लेकिन यदि हम इसको स्त्रीलिंग का शब्द लें, सर्वे यह रूप है, सर्व मूल शब्द है और इसको हम बताते हैं कि स्त्रीलिंग है, तब यहां पर आपका विभक्ति और वचन जो है ये बदल जाएगा। तो स्त्रीलिंग में चलेंगे तो यहां कौन सी विभक्ति में प्रयुक्त होगा और कौन से वचन में प्रयुक्त होता है, आइए देखते हैं। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसका जो कारक रचना है ये हमको याद होना चाहिए, हमको इसकी जानकारी होनी चाहिए, तब हम इसको सही सही बता पाएंगे। तो स्त्रीलिंग में सर्व का रूप बनता है प्रथम विभक्ति में सर्वा सर्वे सर्वाः।
द्वितीय विभक्ति में इसका रूप बनता है सर्वाम सर्वे सर्वाह। अर्थात स्त्रीलिंग में प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति दोनों में सर्वे शब्द का प्रयोग होता है। कहाँ? द्विवचन में प्रयुक्त होता है। तो आप इसको बता सकते हैं, यदि सर्वे शब्द का मूल शब्द आप सर्व बताते हैं और लिंग स्त्रीलिंग बताते हैं, तब विभक्ति क्या बताएँगे? प्रथमा और द्वितीय दोनों बता सकते हैं आप। और विभक्ति आ, इसका वचन वचन होगा द्विवचन। आ, लेकिन इसका यदि आप नपुंसक लिंग रूप भी बताना चाहें, क्योंकि तीनों लिंगों में इसके रूप चलते हैं। सर्वे या जो मूल शब्द आया है, आ, सर्वे रूप आया है, इसका मूल शब्द है सर्व, और लिंग यदि आप बताते हैं कि यह नपुंसक लिंग है, तब नपुंसक लिंग में इसका रूप क्या होगा, ये उसके आधार पर इसके विभक्ति और वचन जो है तय होंगे। तो देखते हैं इसके विभक्ति और वचन क्या है। तो प्रथमा और द्वितीय विभक्ति में इसका प्रयोग होगा। सर्व शब्द का नपुंसक लिंग में रूप बनता है सर्वम सर्वे सर्वाणि, सर्वम सर्वे सर्वाणि। प्रायः जितने भी नपुंसक लिंग के वाचक शब्द हैं, चाहे वन की बात कहें, जल की बात कहें, पत्रम की बात करें, सब के रूप जो है प्रथमा और द्वितीय विभक्ति में एक जैसे होते हैं। तो इसी तरह से सर्वम या सर्व शब्द का प्रथमा और द्वितीय दोनों में एक जैसा रूप है। रूप बनता है सर्वम सर्वे सर्वाणि, सर्वम सर्वे सर्वाणि। प्रथम विभक्ति द्विवचन, द्वितीय विभक्ति द्विवचन। तो इस तरह से सर्व शब्द को आप पुल्लिंग में बता सकते हैं, स्त्रीलिंग में बता सकते हैं और नपुंसक लिंग में भी बता सकते हैं। हाँ, आप जिस विभक्ति लिंग के आधार पर बता रहे हैं उसके विभक्ति को आप सही बताइए और उसके वचन को आप सही बताएंगे। तब इस तरह से हम इस सर्वे जो शब्द आया है इसके मूल शब्द, विभक्ति, वचन और लिंग की सही सही पहचान करने में समर्थ होंगे, तभी इन चीजों को हम बता पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला शब्द है कस्याम। कस्याम का मूल शब्द है किम। किम जो शब्द है इसके भी तीनों लिंगों में रूप चलते हैं, लेकिन यहां पर चूंकि कस्याम शब्द दिया हुआ है तो कस्याम जो शब्द दिया गया है इसका प्रयोग किम मूल शब्द है और यह स्त्रीलिंग में इसका प्रयोग होता है। कहां प्रयोग होता है? इसका प्रयोग होता है सप्तमी विभक्ति एक वचन में, दूसरे स्थान पर इसका प्रयोग नहीं होता है। तो इसलिए इसकी सरल पहचान क्या हुई कि कस्याम मूल शब्द है किम, स्त्रीलिंग, सप्तमी विभक्ति एक वचन। चलिए आगे बढ़ते हैं। पित्रा। पित्रा का मूल शब्द है पितृ।
लिंग पुल्लिंग और तृतीय विभक्ति एक वचन। पित्रा पितृभ्याम पितृभिः, इस तरह से इसका रूप बनता है। तो पित्रा का मूल शब्द है पितृ, लिंग है पुल्लिंग, विभक्ति तृतीय विभक्ति, वचन एक वचन। तो इस तरह से यहाँ जो शब्द दिए गए हैं ये केवल उदाहरण मात्र हैं। इसी तरह से पाठ में अनेक शब्द आए हैं। इन सभी शब्दों को आप इस तरह से उन शब्दों में कौन सी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, कौन से वचन का प्रयोग हुआ है, कौन से लिंग का वह शब्द है, इसके आधार पर आप निर्णय कर सकते हैं। तो यह एक उदाहरण मात्र है, समझने के लिए है, और इसके आधार पर विभिन्न शब्दों को आप समझ सकते हैं और विभिन्न वाक्यों में इनका प्रयोग करने में समर्थ हो सकते हैं।